नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Khabar, आपके साथ मैं हूँ मोहित ठाकुर। खबरों की शुरुआत करते हैं बिजनौर से। बिजनौर के दिल्ली पौड़ी नेशनल हाईवे पर एक तेज रफ्तार बस अनियंत्रित होकर एक पेड़ से टकरा गई, जिसमें तीन लोगों की मौत हो गई और नौ लोग घायल हो गए हैं, जिन्हें अस्पताल में भर्ती करवाया गया। वहीं घायलों ने बताया कि बस में 40 मजदूर नेपाल से दूसरे प्रदेश में काम करने जा रहे थे, तभी रास्ते में अचानक यह हादसा हो गया। वहीं सूचना मिलने पर पहुँची पुलिस ने सभी घायलों को अस्पताल भिजवाया और शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। पुलिस ने बताया कि सभी के परिजनों को सूचना भी दे दी गई है। और अमरोहा के राष्ट्रीय राजमार्ग 24 पर बने एक टोल टैक्स पर क्राइम ब्रांच के सीओ की गुंडागर्दी का मामला सामने आया है। दरअसल क्राइम ब्रांच के सीओ पर आरोप है कि उन्होंने टोल ऑफिस में घुसकर दो टोल कर्मियों के साथ मारपीट की और आधे घंटे से ज्यादा के लिए टोल फ्री कर कर दिया। वहीं टोल कर्मी ने बताया कि सीओ कुलदीप कुकरेती कार से कहीं जा रहे थे, तभी रास्ते में टोल कर्मियों ने उनकी गाड़ी को रोककर उनसे टोल मांग लिया, जिससे गुस्साए सीओ ने टोल कर्मियों के साथ मारपीट करनी शुरू कर दी, जिसकी पूरी वारदात सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। और अमरोहा में नगर पालिका कर्मियों ने नगर पालिका पर तालाबंदी कर दी है और नगर पालिका से बीजेपी सभासद प्रतीक शर्मा पर गंभीर आरोप लगाए हैं। पालिका कर्मियों का आरोप है कि सभासद ने नगर पालिका कार्यालय के अधीक्षक फैज बाबू को सड़क निर्माण को लेकर फोन किया था, जिसमें किसी बात पर उसने अधीक्षक से बदसलूकी शुरू कर दी थी और गाली गलौज करने लगा, जिससे नगर पालिका परिषद के कर्मचारियों में गुस्सा व्याप्त हो गया और उन सभी ने नगर पालिका में तालाबंदी करते हुए बीजेपी सभासद के खिलाफ कार्रवाई की मांग शुरू कर दी। वहीं अमरोहा में छात्रा और उसके भाई के साथ मारपीट का मामला सामने आया है। बताया जा रहा है कि छात्रा के साथ कुछ युवक आए और दिन दहाड़ी छेड़खानी करने लगे, जिसकी जानकारी पीड़िता ने घर पर दी, जिसके बाद पीड़ित छात्रा का भाई उसके साथ स्कूल गया तो शोहदों ने छात्रा के भाई के सामने ही उसके साथ छेड़छाड़ शुरू कर दी। भाई ने जब इसका विरोध किया तो शोहदों ने भाई के साथ मारपीट शुरू कर दी। वहीं मामले में पुलिस ने आरोपी शोहदों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। और वहीं पीलीभीत में पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। दरअसल पीलीभीत में पुलिस ने एक फर्जी गैंग का खुलासा किया है, जो फर्जी तरीके से बैंकों के प्रतिनिधि बनकर लोगों से धोखाधड़ी करते थे। एसपी वालुंदे भूषण सिंह ने बताया कि पुलिस को उनके पास से कई दर्जन फर्जी आधार कार्ड बरामद हुए हैं। साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि इस गैंग के लोग बैंक के प्रतिनिधि बनकर लोगों का खाता हैक करते थे और वसूली के साथ साथ धोखे से माइक्रो मशीन पर उनका अंगूठा लगवाकर पैसा भी निकाल लेते थे। वहीं एसपी ने पुलिस टीम की सफलता पर टीम को दस हजार रुपए देने की घोषणा की है।
तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Live Khabar के साथ।